गाइस, इन दिनों मैं यूट्यूब पर देख रहा हूं कि जब मैं यूट्यूब वीडियो अपलोड करता हूं और वहां पर thumbnail लगाता हूं तो अपलोड करने के बाद जो मेरी thumbnail quality है वो ऑटोमेटिकली पता नहीं क्यों यूट्यूब डाउन कर दे रहा है। इसी को देखते हुए आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसका सोल्यूशन लाया हूं कि किस तरीके से आप अपनी thumbnail की quality को और इंक्रीज़ कर सकते हो और इंक्रीज़ करके जब आप अपलोड करोगे तो वहां पे आपकी thumbnail की quality लो नहीं होगी। क्योंकि गाइस आप जानते हो कि जो हमारा वीडियो होता है उसका फर्स्ट जो इंप्रेशन होता है, उसका जो फर्स्ट बैनर होता है वो हमारा thumbnail ही होता है। हमारे thumbnail को ही देख करके लोग हमारे वीडियो पर आते हैं और ऐसे में जब हमारा thumbnail ख़राब रहेगा तो हमारी वीडियो में क्लिक कौन करेगा, यानी कि जब हमारे thumbnail की quality कम रहेगी तो लोग हमारे thumbnail पर क्लिक नहीं करेंगे, जिससे कि हमारे वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ पाएंगे। तो उसी के लिए आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको thumbnail की quality किस तरीके से इंप्रूव करनी है और इंप्रूव करने के बाद फिर आप अपना thumbnail लगाना तो आपके जो thumbnail है उसका जो quality है वो डाउन नहीं होगा। दोस्तों यहाँ पर मेरी कुछ वीडियोस की जो thumbnail है वो लो हो गई है, लेकिन कुछ वीडियोज़ की thumbnail ठीक है। मैं यहाँ पर जो पिक्सल लैब एप्लीकेशन है वहाँ से अपलोड कर रहा हूँ thumbnail अल्ट्रा एचडी में या फिर फुल एचडी में मैं उसको इंपोर्ट करता हूँ, मतलब, मतलब वहाँ से डाउनलोड करता हूँ, सेव करता हूँ अपने फ़ोन में। एंड सेव करने के बाद जब मैं इसको अपलोड करता हूँ तो पता नहीं क्यों thumbnail की quality काफ़ी डाउन हो जाती है यूट्यूब पर, जिसको देखते हुए मैंने सोचा कि इसका सोल्यूशन किया जाए, नहीं तो यहाँ पर वीडियो में व्यूज़ काफ़ी कम हो जाएंगे। तो चलिए गाइस, इसके लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से अपने thumbnail की quality को और भी ज़्यादा इंप्रूव करना है और ज़्यादा अच्छा बनाना है। तो चलिए गाइस, हम चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। सो गाइस देख सकते हो यहाँ मोबाइल स्क्रीन आ चुका है और ये जो एप्लीकेशन है रैमिनी या फिर रैमिनी, ये एप्लीकेशन है एंड इसको मैंने प्ले स्टोर से डाउनलोड करा है। इसके अंदर आपको क्या करना है, सिंपली आपको लॉगिन कर लेना है। अगर आप पेड लेना चाहते हो तो आप इसको पेड वर्जन में यूज़ कर सकते हो। पेड वर्जन में ये है कि आपको ऐड नहीं आएगा, अदरवाइज़ आप फ्री में ही यूज़ करना, फ्री में यूज़ करना ठीक रहेगा और फ्री में थोड़ा सा ऐड आपको ज़रूर दिखाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, आप अपनी फ़ोटो की quality भी इंप्रूव कर सकते हो, आप अपने thumbnail की quality भी इंप्रूव कर सकते हो। ओवरऑल अगर आपकी कोई फ़ोटो भी है जिसकी रेजोल्यूशन कम है या फिर उसकी quality कम है तो आप उसकी quality को और इम्प्रूव कर सकते हो, quality को यहाँ से बढ़ा सकते हो। अदरवाइज़ अपने thumbnail की quality को भी यहाँ से आप इंक्रीज़ कर सकते हो। एंड आप देख सकते हो कि इस तरीके से आपको सिंपली यहाँ पे अपलोड करना है एंड इसको पकड़ के इस तरीके से कर देना चाहिए। देख सकते हो स्क्रीन में चल रही है। एंड इसके बाद आपकी जो thumbnail की quality है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। एंड इसके बाद आपको वहाँ पे अपलोड कर देना है अपने यूट्यूब पर, अपने यूट्यूब के वीडियो पर, तो जो thumbnail की quality है वो ठीक ठाक रहेगी, वो लो नहीं होगी। सो गाइस, आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ नॉलेजेबल सीखने को मिला होगा। सो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि मैं इस तरीके के कंटेंट लाता रहता हूँ। तो चलिए गाइस, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.